Hello dear students, welcome to Magnet Brains. मैं संचिता जैन आपकी एस एस टी एजुकेटर आज के सेशन में लेके आई हूं आप सभी के लिए incredible india की सीरीज में एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी। जी हां, आज हम जानने वाले हैं अपने अतुल्य भारत में स्थित गुजरात राज्य में स्थित rani ki vav के बारे में, जो ऐतिहासिक दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जल्दी से जल्दी ज्यादा से ज्यादा आज के सेशन को, इस सीरीज को लाइक कर दें, शेयर कर दें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड कराता है आपको क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक के सारे courses free of cost, high quality education के साथ, फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ। जी हाँ, अब आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में प्रोवाइड कराते हैं। cbse बोर्ड के साथ साथ M P board, U P board, bihar board, Delhi board और राजस्थान बोर्ड के सिलेबस को कंप्लीट कराया जाता है। काफी सारे स्पेशल कोर्सेस हैं जैसे कि वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश, और इतने सारे कोर्सेस आपको एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराए जाने हैं। तो इतनी सारी अच्छी बातों के साथ और आपके लाइक शेयर के साथ शुरू करते हैं आज का ये सेशन incredible india की सीरीज में। आज हम जानेंगे rani ki vav के बारे में। चलिए, तो rani ki vav कहाँ स्थित है ये बात मैं आपको बता चुकी हूँ। ये है गुजरात में स्थित और गुजरात के पालनपुर में स्थित है। जी हाँ, अब रानी की वाव के बारे में यानी कि क्वींस स्टेप वेल, ठीक है, एक तरीके की अपन इसको बावड़ी कह सकते हैं, ठीक है, जहां सीढ़ियों के सहारे नीचे उतरा जा सकता है और ऊपर आया जा सकता है। बावड़ी, बावड़ी क्या होती है? जहां पर पानी भरा होता है, ठीक है। तो rani ki vav जो है क्वींस स्टेप वेल जो है एक प्रसिद्ध पानी की बावड़ी है जो भारत के गुजरात राज्य के पालनपुर नगर में स्थित है। इसे rani ki vav के नाम से भी जाना जाता है। यह भव्य वाव गुजरात के प्रमुख पर्यटन स्थलों में से एक है जो प्राचीन भारतीय वास्तुकला की अनमोल विरासत को प्रतिष्ठित करता है। कहाँ स्थित है? गुजरात पालनपुर में स्थित है। निर्माण काल की बात करें तो ग्यारहवीं सदी में इसको बनाया गया था, जब रानी उदयमती ने इसे बनवाया था। तो rani ki vav है ये किस रानी ने बनवाया था? रानी उदयमती ने इसको बनवाया था, ठीक है। चालुक्य वंश की महिला राजा के नाम से जानी जाती थी ये रानी उदयमती। किस वंश से संबंधित थी? चालुक्य वंश से संबंधित थी। अब इसकी कुछ विशेषताओं की हम बात करें तो इसका है भव्य आकार, सात स्तरों की बावड़ी जिसमें तीन स्तर तक पानी भरा हुआ था। सात स्तर की बावड़ी है जिसमें तीन स्तर तक पानी भरा रहता है। भवनों का समूह की हम बात करें तो संग्रहालय, मंदिर और अन्य स्तंभों का ये समूह है। आकर्षक अलंकरण अलंकरण की बात करें तो बावड़ी की दीवारों पर नक्काशी और सजावट की गई है, जैसा कि आप इस इमेज में देख सकते हैं। देखिए, बारीक नक्काशी की गई है, छोटी छोटी मूर्तियां बनी है, चित्र बने हुए हैं, ठीक है।
ये बात हो गई इसकी विशेषताओं की। फिर देखें, अद्वितीय डिजाइन है इसकी, समृद्ध भारतीय संस्कृति की प्रतिष्ठा करने वाला अद्वितीय डिजाइन है। कभी आपने इस डिजाइन की बावड़ी देखी, इतनी सुंदर नक्काशी के साथ देखी है? कहीं नहीं देखी होगी। ये सारी चीजें कहाँ हैं? ये सारी चीजें हमारे भारत में ही स्थित हैं, इसलिए तो भारत को कहा जाता है incredible india, अतुल्य भारत। फिर ये क्या है? पानी की योजना के लिए ये बनाई गई थी कि बावड़ी में उत्कृष्ट पानी की योजना है जो गर्मियों में ठंडा पानी प्रदान करती थी। जी हाँ, सभी लोगों को गर्मी में ठंडा पानी मिले। अब अब बात करते हैं इसके इतिहास की। तो रानी उदयमती ने इसे बनवाया था, जो चालुक्य वंश की एक प्रमुख रानी थी। रानी उदयमती ने इसे बनवाया था। किस वंश की रानी थी? चालुक्य वंश की रानी थी और इनको चालुक्य वंश की महिला राजा कहा जाता था। ठीक, और यह बावड़ी उस समय की शानदार राजसी और सांस्कृतिक धरोहर को प्रकट करती है। राजसी यानी कि राजाशाही धरोहर को प्रकट करती है। ये हो गई इसकी इतिहास की बात। अब बात करें इसकी वर्तमान स्थिति की कि वर्तमान में इसका स्वरूप कैसा है, क्या स्थिति है इसकी। तो अब यह एक महत्वपूर्ण पर्यटन स्थल है, ठीक है, टूरिस्ट प्लेस है, लोग दूर दूर से यहाँ पर घूमने आते हैं और गुजरात पर्यटन विभाग के द्वारा इसका प्रबंधन किया जाता है। इसका मैनेजमेंट किसके द्वारा किया जाता है? गुजरात टूरिज्म के द्वारा किया जाता है। फिर पानी की योजना के कारण बावड़ी का उपयोग आजकल नहीं होता है। ठीक है, पर्यटन और प्रवेश की अगर हम बात करें तो प्रतिदिन सुबह नौ बजे ये खुल जाती है, पांच बजे तक आप यहाँ पर घूमने के लिए आ सकते हैं। भारतीय और विदेशी पर्यटकों के लिए ये एक आकर्षण का केंद्र है। महत्वपूर्ण घटनाओं की बात करें तो पालनपुर में, यानी कि यहाँ पर क्या क्या होता है इस बावड़ी में, तो पालनपुर में स्थित है ये, राजस्थान में, तो गुज सॉरी गुजरात में। तो गुजराती स्थानीय त्योहारों के दौरान बावड़ी खास रूप से सजी होती है। जब गुजरात के कुछ स्थानीय त्योहार होते हैं तो उस दौरान इस बावड़ी को स्पेशली सजाया जाता है। प्रमुख स्थानीय और राष्ट्रीय विद्यालयों की शिक्षा यात्राएं यहाँ पर संपन्न होती हैं। rani ki vav एक अद्वितीय और समृद्ध भारतीय संस्कृति का अनूठा उदाहरण है, अनूठा प्रतीक है। तो ये हो गई इसकी महत्वपूर्ण घटनाएं। और इस तरीके से rani ki vav जो है, बावड़ी जो है, रानी उदयमती ने बनवाई थी, जो एक महिला राजा के नाम से, चालुक्य वंश के महिला राजा के नाम से जानी जाती थी। तो ये जो बावड़ी है अपने आप में एक अनूठा उदाहरण है और ऐसी बावड़ी आपको दुनिया के अन्य देशों में कहीं देखने को नहीं मिलेगी। इवन भारत के जितने भी मॉन्यूमेंट है, भारत का जो भी कल्चर है, जो भी धरोहर है, ठीक है, वैसी कलाकृति आपको दुनिया के किसी कोने में देखने को नहीं मिलेगी, मिलेगी तो कहाँ, सिर्फ और सिर्फ हमारे भारत में। तो एक सवाल मैं आपसे पूछती हूँ, ठीक है, rani ki vav, ये नाम तो आपने सुना होगा कहीं ना कहीं, ठीक है। तो मेरा सवाल आपसे ये है कि rani ki vav जो है आपने क्या किसी नोट पर देखी है, किसी नोट के पीछे छपी हुई देखी है? जो अभी वर्तमान के नोट है, नोटबंदी के बाद जो नोट चालू करे गए थे, जैसे कि पाँच सौ का नोट, दो सौ का, सौ का, पचास का, बीस का, दस का, इन छह नोट में से कौन से नोट पर आपको rani ki vav की आकृति दिखाई देती है? जल्दी से कमेंट करके बताइए। और ये भी कमेंट करके बताइए कि अगली जानकारी आप incredible india की सीरीज में और किसके बारे में जानना चाहते हैं। तो चलिए चलते हैं और मिलते हैं जल्दी ही इसी सीरीज के अगले सेशन में। अगर आप हमारे डेली के लाइव सेशन और रिकॉर्डेड सेशन को ज्वाइन करना चाहते हैं, सारी चीजें उपलब्ध हैं मैग्नेट ब्रेन्स के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन पर। मैग्नेट ब्रेन्स इंडिया का number one hundred percent free online education platform है। इसके अलावा अगर आप ई बुक्स और ई नोट्स भी चाहते हैं, उसकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, वहां से आप अवेल कर सकते हैं, सारी चीजें प्राप्त कर सकते हैं। हमारे पास आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेस इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम में अवेलेबल हैं। C B S E board, Delhi board, Bihar board, U P board, M P board, Rajasthan board के सिलेबस को कंप्लीट कराया जाता है। काफी सारे स्पेशल कोर्सेस हैं, वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। और इतने सारे कोर्सेस आपको एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ, फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराए जाते हैं। जी हाँ, मैग्नेट ब्रेन्स यूट्यूब के अलावा अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पर भी उपलब्ध है। आप हमें यहाँ भी फॉलो कर सकते हैं, यहाँ से भी सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आज के सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। हमारे साथ बने रहिए, जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.